हेलो डियर स्टूडेंट्स आज हम लोग एक बहुत ही अहम मुद्दे पर चर्चा करेंगे। ये है कोटा विद इन कोटा, यानी आरक्षण के भीतर आरक्षण। उन्हीं लोगों के लिए जिन लोगों में तमाम उपजातियाँ हैं और जो पिछड़ रही हैं। दूसरे शब्दों में जाति के भीतर वर्ग का निर्माण हो रहा है। इसी को लेकर 27 अगस्त 2020 को अरुण मिश्रा की, जस्टिस अरुण मिश्रा की बेंच ने सुप्रीम कोर्ट में एक महत्वपूर्ण फैसला दिया है। हालाँकि अब इसे एक लार्जर बेंच यानी सात सदस्यीय संविधान पीठ को सौंप दिया गया है, लेकिन फिर भी जो ऑब्जर्वेशन है उस पर चर्चा करना ज़रूरी है। अब देखिए इसकी शुरुआत कहाँ से होती है। एम आर बालाजी बनाम कर्नाटक राज्य का ये वाद है उन्नीस का, जिसमें कि वहाँ शैक्षणिक संस्थानों और सरकारी नौकरियों में आरक्षण की बात थी और ये 50 परसेंट से ऊपर हो रहा था, तो सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में दो तीन टिप्पणियाँ की थी। इसमें एक सबसे महत्वपूर्ण टिप्पणी थी कि भाई रिजर्वेशन की एक ऊपरी सीमा निर्धारित होनी चाहिए। आप जानते हैं अनुच्छेद 335 का सहारा लेकर के इंदिरा साहनी वाद में उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में भी सुप्रीम कोर्ट ने यही कहा था और 50 परसेंट सीमा निर्धारित कर दी थी। इस 50 परसेंट का ज़िक्र सबसे पहले एम आर बालाजी वाद में ही किया था। और दूसरी बात यह कहा था कि कोटे के भीतर कोटा, दूसरे शब्दों में अब ये नहीं है कि भाई अनुसूचित जाति को दे दिया तो अनुसूचित जाति के भीतर किसी और धर्म या पंथ को मारने वाला कोई और है या कोई उपजाति है तो उसको भी आरक्षण देते रहिए। उसने, उसमें यह कहा गया था कि ये सभी के सभी जो हैं एक वर्ग की तरह से ट्रीट किए जाएँगे और आरक्षण की जो भी सीमा होगी वो एक इस इस सीमा से ऊपर नहीं जाएगी, यानी 50 परसेंट से ऊपर नहीं होनी चाहिए। फिर आगे एक बसंत कुमार का केस है कर्नाटक राज्य का, ये भी रिजर्वेशन से ही संबंधित है। इसमें बैकवर्डनेस को परिभाषित किया गया। इसकी सबसे बड़ी खासियत है कि इसमें पिछड़ेपन को परिभाषित किया गया, जिसके लिए ऑक्यूपेशन यानी पेशा, गरीबी, रहने वाले स्थान या जो अन्य पिछड़ापन है शैक्षणिक वगैरह, सामाजिक शैक्षणिक, उनको ध्यान में रखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने उस समय जीवन रेड्डी साहब जो कि सुप्रीम कोर्ट के जज थे, उन्होंने इसको परिभाषित किया था। लेकिन इसमें सबसे महत्वपूर्ण मोड़ आया था ईवी चेन्नैया वाद, ईवी चेन्नैया बनाम आंध्र प्रदेश वाद 2005 में। उसमें ये 2004 का भी केस कहीं कहीं कहा जाता है, 2004-5 आप इसको कह सकते हैं। इसमें हुआ ये था कि आंध्र प्रदेश की सरकार ने वहां के आगे आप लोगों को दिया हुआ है जस्टिस राजू के रिपोर्ट के आधार पर सत्तावन उपजातियों को, जो एससी की उपजातियां हैं, उनको आरक्षण दे दिया था। तो इसमें सुप्रीम कोर्ट ने इसको रद्द कर दिया, कहा कि भाई ऐसा है कि ये काम केवल प्रेसिडेंट कर सकता अनुच्छेद 341 एक के अंतर्गत या 341 दो के अंतर्गत पार्लियामेंट को ये राइट है मॉडिफाई करने का, और जो मॉडिफाई कर दिया है फिर उसको दोबारा उसमें कोई बदलाव नहीं किया जा सकता। उसके अनुसार प्रेसिडेंट नोटिफाई करता है कि किस जाति को, किस आदिवासी को, किस रेस को, मूल वंश के किस व्यक्ति को आरक्षण दिया जाए। तो ये नोटिफाइड एक लिस्ट होती है, जिनको हम समग्र रूप से एससी और एसटी कहते हैं, उसी के आधार पर यह आरक्षण दिया जा सकता है। दूसरे शब्दों में राज्यों को ये पावर नहीं है कि वो अपने मन से जाति के भीतर आरक्षण दे दें और ये कहें कि भाई जाति के भीतर जो उपजातियाँ हैं उनमें पिछड़ापन आ रहा है, उनको इसका लाभ नहीं मिल रहा है। और इसी प्रकार से 2006 में पंजाब राज्य का एक केस था जिसमें कि हाई कोर्ट ने पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट के चेन्नैयाबाद में दिए गए फैसले के अनुसार से इसको रद्द, ये 2010 में एक्चुअली रद्द किया था और उसी चीज को फिर सुप्रीम कोर्ट ने कंसीडर किया, यानी पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट के आ, फैसले के विरुद्ध पंजाब राज्य ने अपील किया था सुप्रीम कोर्ट में। इसीलिए देखिए इसका नाम है पंजाब राज्य बनाम दविंदर सिंह वाद 2020। इसी मामले में 27 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट का की एक अहम टिप्पणी आई कि भाई अगर किसी जाति के भीतर कोई उपजाति है, जैसे आपका राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग जो है वो अंदाजा लगाता है, अनुमान लगाता है कि बारह ऐसी उपजातियाँ हैं एससी के अंतर्गत जो अति पिछड़ी हैं, जिनको शैक्षणिक और आर्थिक मामलों में या सरकारी नौकरियों के मामलों में वह लाभ नहीं मिल पाया है जो कि मेन स्ट्रीम एससी को मिला है। कुछ जातियों को, जैसे कि शेड्यूल कास्ट में जाटो हैं, जैसे कि शेड्यूल कास्ट में पा, पासी हैं, पासवान हैं, इन लोगों को लाभ मिला है, लेकिन उसमें उपजातियाँ जैसे खटिक हैं, मल्लाहों में कुछ उपजातियाँ हैं, इस तरह करके तमाम जातियाँ हैं, उसमें चमार हैं, उसमें धोबियों में कुछ जातियाँ हैं, उनमें तमाम इस तरह की उपजातियाँ हैं जिनको इसका लाभ नहीं मिला है, तो क्यों ना इनको इसका लाभ दिया जाए। तो एक्चुअली पंजाब राज्य, पंजाब सरकार ने 2010 के पंजाब और हरियाणा राज्य के फैसले को चुनौती दिया सुप्रीम कोर्ट में, और इसी के आधार पर अभी ये फैसला आया, यानी कि कोटा के भीतर कोटा दिया जा सकता है और राज्य को ये पावर होगा, चाहे राष्ट्रपति ने इसका नोटिफिकेशन जारी किया हो या पार्लियामेंट ने किया हो या ना किया हो। अब देखिए भाई आगे दिया हुआ है, इस संबंध में हम लोग आंध्र प्रदेश में वहां की सरकार द्वारा एससी कोटे के भीतर सब कैटेगरी है तो सत्तावन परसेंट आरक्षण की बात करेंगे और इस संबंध में जस्टिस रामचंद्र राजू रिपोर्ट का भी जिक्र करेंगे। Actually Ramchandra Raju report, justice Ramchandra Raju report का के संबंध में ये वहां के Haryana sorry Andhra Pradesh high court के जज थे, उनकी रिपोर्ट में ये कहा गया था कि जो वहां एससी है उसमें जो सब कैटेगरी हैं जिनकी संख्या करीब करीब सत्तावन परसेंट है या जो आप कह सकते हैं कि सौ में से सत्तावन है, उनको इसका लाभ नहीं मिला है और ऐसे लोगों को इसका लाभ दिया जाना चाहिए, ऐसे ऐसे लोगों को इसका लाभ मिलना चाहिए। दूसरे शब्दों में अगर मान लीजिए कि कोई जाटो हरिजन है और उसको आरक्षण का लाभ मिलता है और एक बार वो एंट्री पॉइंट पे तो आरक्षण मिला ही, आगे भी उसको आरक्षण मिला। दूसरे शब्दों में वो दूसरे तरह से मिला, वो वर्ग का निर्माण कर दिया। जैसे आप एक बार वो कलेक्टर हो गया तो थोड़े, कोई थोड़े ये कहता है कि भाई तुम एससी कलेक्टर हो कि एसटी कलेक्टर हो, वो ब्राह्मण कलेक्टर हो या ठाकुर कलेक्टर हो या एससी कलेक्टर हो, उसका क्लास चेंज हो गया। अब वो एक साथ खाएँगे, पिएँगे, मौज करेंगे, क्लब में जाएँगे, भले शादी ब्याह करने में इसमें परहेज करें। लेकिन उसी जाति में जो दूसरी सब कैटेगरीज हैं, जो उसी की श्रेणी में आती हैं, वो इसलिए इसका लाभ नहीं ले पाई कि उनमें कोई कलेक्टर हो ही नहीं पाया। दूसरे शब्दों में अस्पृश्यता के आधार पर वहाँ क्रीमी लेयर का कॉन्सेप्ट लागू नहीं किया गया था और उसका उसके पीछे तर्क ये था कि ये लोग हिंदू कास्ट सिस्टम के अनफॉर्चुनेट बाई प्रोडक्ट हैं, मेंटेलिटी अभी भी इनके प्रति समाज की चेंज नहीं हुई है और इसीलिए ओबीसी में तो क्रीमी लेयर का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया, लेकिन इसमें नहीं किया। हालाँकि अब प्रमोशन में इनको भी जस्टिस दीपक मिश्रा की बेंच के समय लागू कर दिया गया था। लेकिन इसका नुकसान क्या हुआ? वर्ग में वर्ग निर्मित, जातियों में वर्ग निर्मित होते गए। यानी एक बार जो कलेक्टर हो गया उसका लड़का भी आईएएस बना, लड़की भी आईएएस बनी या किसी अच्छे जॉब पर गए, लेकिन उसमें दूसरों को इसका लाभ नहीं मिल पाया। इस प्रकार से एससी के भीतर भी कई तरह के वर्गों का निर्माण होते होने लगा। जैसे मायावती भी जाटव समुदाय से आती हैं, वो हरिजन है। अब ज़ाहिर है कि वो अब एक साधारण कोई महिला नहीं रह गई है एससी की, वो एक खास क्लास की हो गई हैं। इसी प्रकार से जो है आपके रामविलास पासवान हैं। अब इनके लड़के को ही लाभ मिलेगा, इन्हीं के खानदान को लाभ मिलेगा, दूसरे इसका लाभ ले ही नहीं पाएँगे। इसलिए इस कैटेगरी के भीतर कोटा के भीतर कोटा की व्यवस्था की गई। अब आ जाइए इस संबंध में केरल राज्य बनाम एन एम थॉमस वाद का भी एक हम ज़िक्र करेंगे 1976 का। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि भाई समूचे एससी या एसटी को एक वर्ग माना जाएगा, यानी मोटे तौर पर उसने कोटा के भीतर कोटा को नकार दिया था। हालाँकि कोटा के भीतर कोटा का ये इशू नहीं था, वह ये था कि भाई क्या इनको एक कैटेगरी या एक वर्ग माना जाएगा, और उसने एक वर्ग मान लिया था। इसका सीधा सा मतलब ये हुआ कि इनके भीतर फर्दर कोई और वर्ग नहीं किया जा सकता। तो इस प्रकार से ये मामला ठंडे बस्ते में चला गया था। आगे चल करके ये 2002 में तमिलनाडु की सरकार ने जस्टिस एम एस जनार्दनम की एक कमेटी बनाई थी। उनमें उसकी रिपोर्ट में ये कहा गया कि भाई आप देखिए, अरुंधतियार वहाँ का एक एससी कम्युनिटी है और वास्तव में ये है तो संख्या में अधिक 15 परसेंट के करीब है, लेकिन ज़ीरो से लेकर के पाँच परसेंट के आसपास इसको रिजर्वेशन का लाभ मिला है। तो इस प्रकार से तीन परसेंट का रिजर्वेशन इसको दिया गया तमिलनाडु की सरकार द्वारा। अब ये सभी मामले जो है होते चले गए।
और अंत में आकर के यही जो अभी मामला आया है, पंजाब राज्य बनाम दविंदर सिंह का सुप्रीम कोर्ट में, इसमें सुप्रीम कोर्ट के पाँच न्यायाधीशों की संविधान पीठ ने यह कहा कि इस मामले में गंभीरता से विचार किए जाने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर कास्ट के भीतर क्लास का निर्माण हो रहा है और कास्ट, कुछ ही कास्ट को एससी में अगर इसका लाभ मिल रहा है तो स्टेट्स को ये परमिशन दी जानी चाहिए, ये अधिकार दिया जाना चाहिए कि वो कोटा के भीतर कोटा लागू कर सकें। भले ही इस मामले में राष्ट्रपति ने कोई अलग से अधिसूचना जारी की हो या न की हो, या संसद ने कानून बनाया हो या न बनाया, यानी 341 एक और 341 दो इसमें बाधक न बने। और इसी के आधार पर यह तय किया गया कि भाई चूँकि 2004 में पाँच न्यायाधीशों की संविधान पीठ ने इस कोटा के भीतर कोटा को खारिज किया था तो चिन्नैया केस में तो इस, ये भी पाँच ही न्यायाधीशों की पीठ थी, अभी जो फैसला 27 अगस्त को हुआ है तो ये हुआ कि इसको लार्जर बेंच को दिया जाए, यानी कम से कम सात जजेस की बेंच को दिया जाए, तब जाकर के बहुमत से ये फैसला होगा तो ये माना जाएगा। तो अब ये लार्जर बेंच के पास भेजा गया है और अब देखना है आगे क्या होता है।